नमस्कार मेरे प्यारे साथियों आज महाशिवरात्री जैसा कि हम सब लोग जानते हैं तो आप सभी लोगों को महाशिवरात्री की अनेक अनेक शुब कामना हैं अगर हम देखें तो भारत में बेभिन मत और पंथों के लोग रहती हैं जो छोटे बड़े तेवहारों को अगर इन सभी को मिला दिया जाएं तो वो करीब 365 छोटे बड़े तेवहार हैं इसका मतलब क्या हो? कि प्रती दिन हम एक तेवहार मनाते हैं चाए प्रतेवहार छोटा हो चाए बड़ा हो इन में से करीब 36 to 45 तेवहार तो अभी भी मनाए ही जाते हैं अब किसी कारण बस 365 तेवहार हम नहीं मना पाते हैं चाहे समय की कमी होए चाहे जो हो लाइफ स्टाइल हो लेकिन 36 to 45 छोटे बड़े तेवहार हम मनाते हैं और इन 36 to 45 तेवहार हों में से 6 to 7 तिवहार जो हैं बहुत बड़े-बड़े होते हैं Large scale पर मनाई जाते हैं लगभग हर आदमी इसमें सामिल होता है अब इन्हें में से महा शिवरात्री भी एक important तिवहार है जो कि फालकुन क्रिश्म पक्ष शतुर्दसी को मनाई जाता है और गर्मी परियाप्त रूप से बढ़ चुकी होती है शरीर में उर्जा का संचार होने लगता है ऐसे में हम लोग महा शिवरात्री का देवहार मनाते हैं रात्री जागरन का देवहार है वास्तुम इसमें हमें रात में जागरन करके शियों को भक्ती करनी चाहिए इह तिवहार वास्तों में संकर जी के बीवाह का तिवहार है संकर जी का पार्वती के साथ जो दूसरा बीवाह हुआ था हिमाचल की पुत्री पार्वती देवी के साथ हुआ था और आज़ी के दिन ये तिवहार विवा संबन हुआ था ऐसा माना जाता है शंकर जी का प्राकर्ट्य भी आज़ी के दिन हुआ था प्राकर्ट्य अथसों भी है और एक कीवदन्ति ये भी कहती है कि गरल का पान जो समुद्र मंथन से विष निकला था उसका भी पान आज ही के दिन किया था संकर जी लेकिन सबसे प्रशिद्य की विदंती यहीं है कि शंकर जी का बिवा हुआ था दूसरा बिवा पारवती के साथ हुआ था अगर हम इस विषय पर विचार करें तो शंकर जी एक शारभौम देवता है जिनको देवता भी पूजा करते हैं भगवान स्री राम चंद्धी भी संकर जी की पूजा करते हैं और दानो अर्धात राक्षस राज रामण भी पूजा करता है और शंकर जी बहुत जल्दी प्रसन्य भी होते हैं आउधर दानी कहे जाते हैं अगर शादी समारोह के विशे में आप लोग पढ़ें जैसा कि विवन किताबों में लिखा गया है ग्रंथों में वाणन है तो उसमें भूत प्रेत भी थे और देवता भी थे उस समारोह में इसका मतलब शीव जो हैं कल्याणकारी हैं और सभी के लिए कल्याणकारी है भूत प्रेतों के लिए भी दानों के लिए भी देवताओं के लिए भी और मनुष्यों के लिए भी कल्याणकारी हैं सभी के लिए कल्यानकारी और यहीं शिवकास कल्यानकारी श्वरूप यह कत्व अस्थावित करता है धरापन सभी को मिलाने का काम करता है संभोत विवरीत परिस्थातियों में को जोड़ने का काम शिवतत्व ही करता है जिससे मनुश्य के अंदर उर्जा का संचार होता है नकिवल मनुशिवत परंद इस पूरी स्रिष्ट के अंदर उर्जा का संचार होता है और स्रिष्ट का कारिकरम चलता है इस शिवत्य के अभाव में कुछ भी संभव नहीं है अगर शिवत्य खतम हो जाए तो कुछ भी चीज संभव नहीं है यह शिवत्य इसी इंटिग्रेशन को कहते हैं कि अगर समाज में विभिन प्रकार की लोग रहते हैं उन सभी को जोड़ करके एक साथ चलना ही शिवत्य है शिव है तो इस विचार के साथ की हम लोग भी अपने समाज के विभिन लोगों को आपस में जोड़ करके आगे बढ़ेंगे आएए भगवान शीव को हम लोग प्रणाम करते हैं और फिर से एक बार महा शीवरात्री की शुब काम नहीं